नमस्ते कार और आजम कड़े हैं एक अमेरिकन कार के सामने जिसका नाम है Chrysler 300C यह 1st generation UK से इंपोर्टेड लिमोजीन मॉडल है सिर्फ दो ही Chrysler लिमोजीन हैं इंडिया में ECO Renta Car Company से यह लिमोजीना भायर कर सकते हैं Weddings, Airport, Transfer, Dating के लिए Party Product Promotion या VIP Celebrities के लिए इंडिया में कहीं भी एवलेबल हो सकती है Chrysler लिमो उसके लिए आपको एक महीने पहले booking करनी पड़ेगी और यह logo यहापर किसी ने निकाल दिया है यह है site profile Chrysler लिमोजीन की Conversion और import के बाद लगबग 1 कुर्ट रुपे की कीमत है टैसल लिमो की और यह है अठारा इंच के लोजी वील चार घंटे और 40 कुलूमेटर के लिए hire करेंगे तो price शुरू होती है 24 रुपे से 8 घंटे और 80 कुलूमेटर की price है 40,000 रुपे और 12 घंटे और 120 कुलूमेटर की price शुरू होती है 54,000 रुपीस से एक्स्रा घंटे के 25 रुपे और एक्स्रा किलिमेटर के 250 रुपे से प्राइज शुरू होती है यह मैंने स्टार्टिंग रेट्स बताए हैं शादी, कॉर्पोरेट, सीटी, टूर या इवेंट्स के लिए प्राइजिंग में थोड़ी बहुत डिफरेंसे आएंगे एरपोर्ट के, एरपोर्ट ट्रांसफर के रेट्स हैं 25,000 रुपे इन रेट्स में के अंदर डीजल, शॉफर और सब रनिंग कॉस्ट इंक्लूड़ीड है मैक्सिमम आट किस्ट अलाउड है रियर वील ड्राइव है, क्रैसलर लिमो और क्रैसलर LX प्लैटफॉर्म पर बनी है 300C और इसके कई कॉंपोनेंट्स W211 Mercedes E-Class से लिए गए है यह 300C की बैजिंग है यहाँ पर इको रेंटा कार कंपनी का लोगो है वहाँ पर यह उपर की कनवर्टेड रूफ और यह साइट प्रोफाइल लिमोजीन की आईए अब फ्रेंट पैसेंजर साइट डॉर खोलते हैं तो यहाँ पर आपको मिलता है अब क्रोम स्ट्रिप मिल रही है डूर पर और बुट्री में है एंडल बार नीचे दोड़ी बाव स्पेस है और यह लेधर सीट्स मिल रही है लेधर अपॉल्स्ट्री आईए ड्रेवर साइड डॉर खोलते हैं यहां पर भी आपको क्रोम स्टिप मिल रही है और वुड ट्रिम है यह पावर विंडो के कंट्रोल से हैं हाँ पर यह लेधर अपॉल्स्री यहां पर दो मेमोरी सीट्स के फंक्शन्स है और यह की इंसर्ट कर यहां पर होती है और यह फ्रेंट लाइट के कंट्रोल से हैं नीचे हैंड़ ब्रेक है और यह स्कफ प्लेट शाइनी स्कफ प्लेट आपको मिलती है क्राइसलर लोगो की यह अंदर बैठते हैं और अंदर से दाड़ी को तोड़ा और क्लोजली देखते हैं यह आम रेस्ट के अंदर थोड़ी बहुत स्पेस है और काफी स्पेस को यूटिलाइस पहले सी करा हुआ है और इसको उड़ाएंगे तो इसके अंदर दो ग्लास होल्डर्स हैं यहां पर और यह है फोर स्पीड आटोमेटिक ट्रांस्मिशन यहां पर इसके अंदर यह एश्ट्रे और लाइटर है और यह एर कॉन के कंट्रोल्स हैं यह इन्फोटेन्मेंट स्क्रीन है म्यूजिक नैविगेशन के लिए यह क्रैसलर क्लॉक और इलेक्ट्रोनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम के कंट्रोल्स यह डिजिटल एलेडी पैनल और यह लिमो के कंट्रोल्स, इंटरकॉम, बैटरी, स्टिरियो और आगे पीछे के डिवाइडर और रियर फैन के कंट्रोल्स हैं यहां पर और यह ग्लोब बॉक्स, थोड़ी बाइब स्पेस है ग्लोब बॉक्स के अंदर इस टेरिंग पर काफी कंट्रोल्स हैं, फोर्स बॉक्स टेरिंग, बीच में क्रैसलर का लोगो यहां पर थोड़ी बहुत कंट्रोल्स है, इंफोटेन्मेंट के और पीछे यह वाइपर के कंट्रोल्स हैं, यह क्रूस कंट्रोल है इस तरफ कोई कंट्रोल्स नहीं है और यह इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर वाइट बैक्राउंड में 160 MPH की टॉप स्पीड बता रहा है लगबग 260 किलोमेटर की टॉप स्पीड और मैक्सिमम 7000 RPM आगे से कुछ ऐसा दिखता है पीछे का लुक कमफर्टेबल सीट्स हैं यहां पर यहां से आप क्लोज कर सकते हैं इस डिवाइडर को चलिए पीछे का पैसंजर साइड डूर खोलते हैं और यहां पर आपको मिल रही है क्रोम स्ट्रिप और वही बुट ट्रिम में हैंडल बार और नीचे तोड़वा स्पेस है यह पावर विंडो के कंट्रोल्स हैं और यहां पर आप इसको मैनुवली कॉटिंस आपको मिलते हैं आप यहां पर इसको शाइन करने के लिए थैंक यू सोच और यहां पर इसका फ्रेट नहीं है और यह हैं लेदर सीट्स आठ पैसंजर की जगे है अल क्रेसलर लिमो में यहां पर तीन लोगों की सिटिंग है और सामने साइड में तीन सिटिंग और फ्रेंट में दों सिटिंग हैं ज़िपक टोटल अ' आप लोग की सिटिंग है comfortably 3 LCD screen और यहां पर कॉफी कंट्रोल्स है हम थाज्योस को पाएंगे तो दो ग्लास होलर सेंहां पर इसको बंद कर देते हैं तीन हेड्रेस मिल रहे हैं आपको यह रेडिंग लाइट्स है आपर और यह पर और यह फ्लोर की लाइट, आपको अब लग लग लाइट के चंट्रोल्स हैं आपर संरूफ नहीं है और यह पाइनर मुजिक सिस्टम और यह फैन, AC, इंटरकॉम और डिवाइडर के कंट्रोल्स बारा स्पीकर के साथ तीन LCD स्क्रीन आपको मिलती हैं पीछे और यह मिनी बार है यहां पर बिल्ट इन कूलर के साथ हाई कॉलिटी क्रिस्टल ग्लासिस भी आपको मिल रहे हैं काफी यह AC वेंट्स हैं हाँ पर यह स्पीकर्स, अलग-अलग डिजाइनर ग्लासिस यहां पर भी एक वेंट दिया गया है यह दिवाइडर यहां पर लगा दिया गया है और यह रॉल्स रॉल्स स्टाइल में स्टारी स्टीलिंग एक बार में फिर से आपको अंदर का लुक दिखाता हूँ क्लियरली और ओपनली थोड़ा सा यहां पर आपको डिस्को एलीडीज भी मिलती हैं और यह स्टाइलिश मिनी बार LCD स्क्रीन और यह स्टारी सीलिंग रॉल्स रह स्टाइल में इसकी भी आप लाइटिंग्स चेंज कर सकते हैं कुशन्स भी आपको मिलते हैं आपर बहुत ही कंफुटेबल है यह हाई अब इस साइट से खूल कर देखते हैं यहां से कैसे एंट्री लुक है यहां पर भी मिनी बार का आपको फुल व्यू दिख रहा है और पीछे का आप यहां से आप क्लिक करेंगे तो यह आटमेटिक बूट यहां से उपन होगा तो इसके अंदर आपको 500 लिटर की बूट स्पेस मिलती है पहले से यूज करी भी है बूट स्पेस इसको ठाएंगे तो इसके नीचे आपको स्पेर विल और टूल किट है और काफी क्लेनिंग किट्स पी यहां पर रखी भी है पहले से ही और साइड में यह एक्स्ट्रा बैटरी है यहां पर हाई यह बॉनेट कोलते हैं इसके अंदर मर्सेडीस बैंस 300 cc V6 डीजल एंजन मिलता है 215 bhp और 510 nm टॉर्क है 230 की टॉप स्पीड है लीमो कनवर्जन के बाद लगवग 6 का एवरेज मिलता है 71 लिटर के फ्यूल टैंक से इसका बैक करते हुआ पड़ा सा लुक देखिये कार का पूरा अमेरिका की सबसे पॉपिलर कार में से एक है क्रैसलर 300C बैरेक अबामा स्नूब डॉग और कई हिपाउप आर्टिस्ट और गैंक्स्टर्स की फेवरेट रही है 300C क्रैसलर कंपनी के लिए भी काफी आइकॉनिक रही है लीमो कनवर्जन के बाद तो यह और जादे अट्रेक्टिव लग रही है 300C यहां पर रिस्पेक्ट कमान करती है गाड़ी रोड पर और यहां पर मैं आपको दिखा रहा था था स्टैंडर्ड बॉस्टन का म्यूजिक सिस्टम आपको मिलता है यहां पर और मिलियर 300C के एक्सपर्ट और शॉफर मिस्रस सतनाम सिंग जी से क्राइसलर लिमो के की ड्राइविंग के काफी बड़ एक्सपिरेंस हैं और आज यही मुझे सिटी टूर करवा रहे हैं इस शांदार लिमोजीन में जितना घूमों उतना कम है इस लिमोजीन में और यह है और विचे का लूक तो अब हमारी ट्राइब यहां पर ओवर होती है तो कैसी लगी आपको क्रैसलर 300C लिमोजीन आप हायर करेंगे इको करेंटकार कमपनी से या खुद की खरीदना पसंद करेंगे हमें कमेंट्स में बताईए थेंक्यू